Hello friends, welcome to EduHub online classes. मैं हूं जयंत। तो दोस्तों, आज मैं आपके सामने जो वीडियो का एग्ज़ाम हुआ है 27 दिसंबर को, 27 दिसंबर को वीडियो के दो पारी हुई है, एक हुआ है फर्स्ट और एक हुआ है सेकंड। इन दोनों पारियों के एग्ज़ाम का रिव्यू करूंगा और उसी के साथ आपको ये बताना चाहूँगा कि अगर किसी स्टूडेंट का आज एग्ज़ाम हुआ है तो कितने नंबर पर वो अपने आप को सेफ फील कर सकता है। तो दोस्तों, अगर मैं बात करूं प्रथम पारी की और द्वितीय पारी की, तो जो वीडियो का एग्ज़ाम है, ठीक है दोस्तों, तो वीडियो का एग्ज़ाम जो है, अगर आप पिछला एग्ज़ाम भी उठाकर देखोगे तो वीडियो का एग्ज़ाम जो है वो इजी नहीं आता है। वीडियो का एग्ज़ाम जो है हमेशा हार्ड ही रहता है और इस बार तो बहुत ही ज़बरदस्त हार्ड पेपर आया है। अगर मैं पेपर फर्स्ट और सेकंड दोनों की बात करूं तो दोनों का पेपर का जो लेवल है वो हार्ड ही रहा है। क्योंकि दोस्तों देखो, जो पेपर देने एग्जाम सेंटर में जाता है और जब उसको 100 क्वेश्चन अटेंड करने पड़ते हैं तभी वो जो है प्रॉपर एनालिसिस कर सकता है। घर बैठे आप उस 100 क्वेश्चन में से 5 से 7 क्वेश्चंस आपको ऐसे लगते हैं कि बहुत इजी आए हैं और उसके बेसिस पे आप ये बोल देते हो कि जो एग्ज़ाम का पेपर है वो बहुत इजी आया है, जबकि ऐसा नहीं है। वीडियो के एग्ज़ाम के अंदर 100 क्वेश्चन थे। अगर आप हिंदी के क्वेश्चंस की भी बात करो तो उसका भी एक अच्छा लेवल आया है। और अगर जीके बात करो तो जीके के अंदर जितने भी प्रश्न आए हैं सभी मिलान करने वाले आए हैं और ये पूछा गया कि इनमें से कौन सा गलत है। ये तो पैटर्न बनी गया है। पटवार के अंदर भी जो एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए थे उसमें भी यही था कि कौन से प्रश्न कौन सा सुमेलित नहीं है, और सेम जो है gram vikas adhikari के अंदर सेम टू सेम रिपीट हुआ है वही पैटर्न। हाँ, ये कह सकते हो आप कि राजस्थान जीके के जो नंबर ऑफ क्वेश्चन थे वो अच्छे थे। मैथ का लेवल की अगर मैं बात करूं तो मैथ का लेवल भी पटवार के एग्जाम से भी हाई लेवल का था। तो ट्वेंटी सेवन्थ की अगर मैं बात करता हूं दोस्तों, पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड दोनों का लेवल हार्ड है, ना मैं मॉडरेट कह सकता हूं ना मैं इजी कह सकता हूं। इन दोनों क्वेश्चन, दोनों क्वेश्चन पेपर का जो लेवल है वो हार्ड मिला आपको, ठीक है। अब देखो, इसके अंदर आपको फायदा ये हो सकता है कि नेगेटिव मार्किंग नहीं है। नेगेटिव मार्किंग नहीं होने का ही एक एडवांटेज जो है वो आपके पास है।
लेकिन दोस्तों अगर मैं आपसे बात करूं कि मेरे बच्चों से मैंने डिस्कस किया है तो वो कह रहे हैं कि श्योरली कि एकदम सही जो क्वेश्चन उनको आते थे। देखो ताजमहल का वास्तुकार कौन है, इस तरह से प्रश्न पूछे गए हैं। अगर आप नारियों का शिकार करने का जो है चित्र, चित्र, चित्रकार या वो कहाँ से संबंधित है, इस तरह के प्रश्न पूछे गए हैं जिन प्रश्नों को हम पहली बार ही देख रहे हैं। तो बहुत सारे प्रश्न इस तरह के थे जिनका जो है हम एनालिसिस नहीं कर सकते हैं। और दूसरा ये भी बात है कि दोस्तों इसका जो सिलेबस था, वीडियो का सिलेबस, वो भी बहुत ही बड़ा, बहुत ही लेंदी सिलेबस था, ठीक है। तो इन सब पॉइंट ऑफ व्यू को देखते हुए जो बच्चे मुझे कह रहे हैं कि सर हमारे 40 से 50 क्वेश्चन तक ही जो है हम सही करके आए हैं, मतलब ये वो स्टूडेंट है जिनके पटवार के अंदर 210 स्कोर हो रहे हैं, लेकिन वही स्टूडेंट इस vdo exam के अंदर बता रहे हैं कि केवल 40 से 50 क्वेश्चन ही सही करके आए हैं। तो दोस्तों आप समझ सकते हो कि जो इसके एग्जाम का लेवल था वो बहुत ही ज़्यादा हार्ड कर दिया गया है। अब मैं बात करूं सेफ स्कोर की, देखो सेफ स्कोर मैं अभी आपको केवल 27 दिसंबर की बात कर रहा हूं, अभी तक 28 दिसंबर का पेपर बाकी है। अभी तक जो है चारों शिफ्ट का पेपर होने के बाद हो सकता है अगर 28 तारीख का पेपर इजी आ जाता है तो नॉमिलाइजेशन की प्रक्रिया भी इस vdo exam के अंदर कंडक्ट करवाई जा सकती है, या नॉमिनेशन की जो प्रोसेस है, प्रक्रिया है, उसको भी अपनाया जा सकता है। मैं केवल अभी आपको जो आप आज का एग्जाम देकर आए हो उसके एनालिसिस के आधार पर यह बता रहा हूं कि अगर आपका जो सेफ स्कोर मैं कह सकता हूं, अगर आपके 60 से 65 बन रहे हैं, 60 से 65 तक नंबर भी बन रहे हैं, तो भी आपके लिए बहुत ही बड़ा अचीवमेंट है, बहुत ही आपके अच्छे स्कोर बन रहे हैं। क्योंकि दोस्तों अगर 50 क्वेश्चन तक आपने बिल्कुल सही किए हैं और बाकी के 50 क्वेश्चन में अगर आपने तुक्के भी मारे हैं तो भी उसमें से 15 क्वेश्चन तो सही हो ही जाएंगे। तो इसलिए मैं मान रहा हूं कि 60 से 65, 60 से 65 नंबर वाला स्टूडेंट जो है आज के एग्जाम में अपने आप को सेफ फील कर सकता है। ठीक है फ्रेंड्स, अब कल का एग्जाम का भी रिव्यू करूंगा, उसके बारे में भी आपको पूरा डिटेल में बताऊंगा। अब आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग ये है कि 28 तारीख को जो आपका एग्जाम होगा वो भी इसी पैटर्न के आधार पर ही होगा।
तो आप एक बार जरूर देखिए पेपर को, पेपर फर्स्ट और पेपर टू दोनों को देखकर ही एग्जाम देने के लिए जाइएगा, ठीक है। तो कल फिर हम मिलेंगे, वीडियो के अंदर हम पूरा डिस्कस करेंगे कि आज का एग्जाम कैसा हुआ। आज के लिए 60 से 65 जो है वो सेफ स्कोर मानते हुए करें, ठीक है friends. Thank you, have a nice day, bye bye.